हाई अब्रीवन सो दोस्तो आप सभी का स्वागत है एक नई वीडियो में गाईज आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि अगर आप चाहते हो फेस्बुक का नाम चेंज करना तो दोस्तो आप कैसे कर सकते हो दोस्तो अभी के टाइम पे फेस्बुक बहुत ज़्यादा अपडेट हो चुका है जिससे अगर आप फेस्बुक की सेटिंग में जाते हो या फिर पर्सनल डीटेल में जाके अगर आप ढूंडते हो कि फेस्बुक का नेम कैसे चेंज करें तो चलिए आज की इस वीडियो में हम यही सीखेंगे कि फेस्बुक का नेम कैसे चेंज करते हैं इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ यहाँ पर अपनी मोबाइल स्क्रीन पर अभी हम आ चुके हैं मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर अब यहाँ पर मैं आपको one by one सारा प्रोसेस बताऊंगा आपको concentrate होकर इस वीडियो को देखना है ठीक है यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना है अपने play store में चले जाना है जैसे आप play store पे जाओगे यहाँ पर आपको search कर लेना है Facebook ठीक है जैसे आप इतना सर्च करते हो उसके बाद आपको सर्च कर देना अब जैसे आप सर्च करोगे तो यहाँ पे आपका Facebook का option आ जाएगा ठीक है आपको Facebook क्या करना है एक बार update कर लेना है अगर आपका update दिखा रहा है तो ठीक है यहाँ पे देखिए मेरा अपडेट दिखा रहा है चलिए हम इसको अपडेट कर लेते हैं ठीक है अब जैसे आप अपडेट करोगे थोड़ा सा दो सेकंड का टाइम लेगा उसके बाद अपडेट हो जाएगा यहाँ दोस्तों जैसे ही Facebook अपडेट हो जाएगा यहाँ आपको सिंपल सा यहाँ पे ओपन कर लेना ठीक है आप Facebook को ओपन करोगे कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा यहाँ पे आपको करना क्या है वन बाई वन सारा प्रोसेस बताऊंगा देखिए अब यहाँ पे आपको Facebook का नाम चेंज करने के लिए सिंपल सा अपने प क्लिक करना है उसके बाद फिर से आपको यहाँ पे setting and privacy के just down में मिलेगा आपको setting का option इस पे क्लिक कर देना है अब जैसे आप इस पे क्लिक कर दोगे गाईस उसके बाद अब यहाँ पे देखो कहीं पे भी आपको Facebook नाम चेंज करने का option नहीं मिल रहा है ठीक है आप यहाँ चाहे जितना scroll कर लो यहाँ पे कहीं पे भी नहीं मिलेगा ठीक है अब आपको यह करना कैसे है यह मैं बताता हूँ ठीक है इसके लिए आपको simple सा करना क्या है यहाँ पे देखिए लिखा हुए see more in account center आपको simple सा इस पे click करना है अब जैसे आप इस पे click करोगे ना तो password and security उसके just नीचे में लिखा हुआ है personal detail आप अगर इसमें जाकर देखोगे ना तो इसमें आपको नहीं मिलेगा guys और information यह सब भी नहीं मिलेगा अब आपको facebook का name कैसे change करना है यहाँ पे आपको देखो जहाँ पर आपका profile है वहाँ पे लिखा हुए profile और आपका नाम आपक इस पर click करोगे यहाँ पर फिर से आपका facebook का icon और आपका नाम आ जाएगा फिर से आपको इस पर click कर देना अब जैसे आप यहाँ पर click करोगे यहीं से आप अपना name change कर पाओगे ठीक है अब देखें यहाँ पर आप बहुत सारा चीच कर सकते हैं name username profile picture आवतार यारी आवता darling इसका नाम change कर सकते हो अब यहाँ पर चलिए मैं change करके दिखा देता हूँ जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है पंडित आसीश शर्मा ठीक है तो यहाँ पर मैं change करता हूँ या फिर एक बात ध्यान देना है अगर आपको मैं बता दूं जैसे आप इसको change कर लेता हूँ पितोड़ा इंग्लिस में रहने देते हैं, आसीज, ठीक है, इतना डाल देता हूँ, उसके बाद सर्म, अब जैसे आप इतना डाल लोगे न, उसके बाद आपको एक चीज देखना है, यहाँ पे लिख लिएना है, यहाँ पे लिखा हुआ है, इफ यू चेंज यूर नेम, यू कैन नाट चेंज इट अगेन फॉर सिक्स्टी डेट, तो गाईज, आपको क्लियरली चेंज करना है, वरना आप दो महीने के बाद ही फेस्बुक नाम चेंज कर पाओगे, यह मैं आपको पहले क्लियर कर देता हूँ, यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि अगर आप चेंज कर रहे हो, तो यहाँ ध्यान में रखके करो, क्यूंकि अगर आप एक बार चेंज करते हो, तो आपको 60 दिन बाद ही दूसरे बार चेंज करने का मौका मिलेगा, तो यहाँ पे आपको चेंज कर लेना है, उसके कर दोगे आपका नेम चेंज हो जाएगा और यहाँ पे अपने तरफ से यह तीन बार मतलब तीन प्रोसेश दे रहा है कि आप कैसा नाम रखना चाहते हो देखिए यहाँ पर लिखा हुए पंडित आसी सर्मा पंडित सर्मा शर्मा आसीस पंडित तो आप अपने एकॉर्डिं आप अपने नाम फेस्बुक का चेंज कर सकते हो यहाँ पर चलिए मैं बैक करके दिखा देता हूँ पूरा है ठीक है यहाँ पर देखिए पंडित आसीस सर्मा जैसा था मैं वह ऐसा ही किया हूँ मैंने चेंज नहीं किया बट मैंने आपको चेंज करके बताया कि आप ऐसा कर सकते हो तो आई होव्प कि आप लोग समझ गयjut और होगे कि ृस कशेंज कर सकते हूँ उम्मीद है आप सबको यह वीडियो अच्छा लगा हुआ वीडियो अच्छा लगा तो विडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ऐसे ही प जानकारी हमार